नमस्कार, आप देख रहे हैं Jammu Parivartan और मैं हूं विकास मनहास। तो आपके सामने एक खबर लेके आया हूं और ध्यान से सुनिएगा और तमाम लोग जो है इस चीज़ पे ध्यान भी दीजिएगा, क्योंकि आपके हाथ में ही ये सब चीज़ें हैं और आपके हाथ में इस चीज़ की डोर भी है। यानी आप एक हफ्ते से देख रहे थे कि पूरा Internet जो है हमारे चनाब वैली में बंद था, यानी डोडा भद्रवाह में, और जिस कारण भी था आप सब लोग जानते हैं। और उसके बाद जो है एडमिनिस्ट्रेशन ने अपील भी की थी कि इस तरह की कोई भी गलत अफवाह मत फैलाइएगा और कोई भी चीज़ जो है इस तरह की ना करिएगा जिसमें आपसी भाईचारे में जो है दरार सामने आए। और उसके बाद जो है दो दिन पहले आपने देखा था कि ब्रॉडबैंड सेवा जो है यहाँ से डोडा से शुरू की गई थी और कल के दिन जो है यानी सैटरडे को जो है यहाँ पर Internet सेवा भी डोडा के अलग अलग पार्ट में शुरू की गई। और उसके बाद आज संडे था और आज संडे के दिन जो है भद्रवाह में ब्रॉडबैंड की सेवा जो है एक्टिवेट कर दी गई है। और हो सकता है अगर सही तरीके से माहौल रहा और किसी तरह का भी कोई लोगों ने जो है इस तरह का माहौल क्रिएट करने की कोशिश नहीं की, यानी Social मीडिया पे, तो हो सकता है कल शाम तक जो है वहाँ पर Internet सेवा भी बहाल की जाएगी, यानी आपके मोबाइल वाली सेवा भी बहाल दी, कर दी जाएगी। और इसके बाद जो है एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो है, डिप्टी कमिश्नर जो है भद्रवाह के दिलमीर सिंह ने जो है एक एडवाइजरी जो है जारी की है, चाहे वो Internet से लेकर हो या फिर Social मीडिया के जितने भी यूज़र हैं उन सब लोगों के लिए जो है एक एडवाइजरी जारी की है। और तमाम लोग जो है ध्यान रखिएगा, किसी तरह का भी कोई भी वीडियो अगर आपके पास है इस तरह का कोई भी अपनी Facebook पे या फिर व्हाट्सएप पे शेयर करने की कोशिश ना करें, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि जैसे हम लोग भी जो है Facebook अपनी खोलते हैं वहाँ पर बहुत सारे लोग जो है इस तरह की वीडियो जो है अपलोड कर रहे हैं और अपलोड करने के बाद जो है कुछ लोग ऐसे भी हैं जो लोग जो है इस ऐसी जैसी वीडियो को जो है शेयर कर रहे हैं। और एडमिनिस्ट्रेशन ने इसके ऊपर कड़ी कार्रवाई करने का फैसला भी लिया हुआ है और लिखा भी है कि upload any hate speech, audio, video, post, remarks etcetera which hurts or likely to be hurt to sentiment of any section of the society and are unlawful otherwise, यानी uh, उसके ऊपर जो है बड़ी कार्रवाई की जाएगी, चाहे वो किसी तरह की भी हेट स्पीच हो, फिर ऑडियो हो या फिर कोई भी वीडियो हो, इस तरह की किसी ने भी अगर इस तरह की Social मीडिया पे आ, करने की कोशिश की गई तो उसके ऊपर जो है बड़ी कार्रवाई होगी। और तमाम लोग जो है अभी इसको शेयर भी कर रहे हैं। कोई नहीं चाहता कि हमारा Internet दोबारा से बंद हो और इस तरह का माहौल क्रिएट करने की कोशिश की जाए, क्योंकि इससे जो है बिजनेस करने वाले लोगों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान है और आम जनता को भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। लोग नहीं चाहते कि इस तरह का माहौल जो है हमारे डोडा में बना रहे, लेकिन कुछ लोग जो हैं समाज के बीच में इस तरह के हैं जो, जो आग के ऊपर पेट्रोल छिड़कने की बात कर रहे हैं। अभी भी उनके दिमागी संतुलन जो है ख़राब है। इस तरह का दिमागी संतुलन अपना सही कीजिए और अगर कहीं किसी जगह पे कोई आग लगी है, पानी छिड़के या फिर अपने घरों में चुप चुपा के बैठिए, क्योंकि अभी भी हम देख रहे हैं कि कुछ लोग जो है वीडियो इस तरह से शेयर कर रहे, हमारे पास भी पहुंची हुई है, हम लोग भी शेयर कर सकते हैं, यानी हम लोग भी अपलोड कर सकते हैं, लेकिन इस तरह का माहौल मत ख़राब करिए और अपने भाईचारे का सही पैगाम दीजिए दूसरे लोगों को। यानी आप देखिए, दो हफ्तों से, अगर एक हफ्तों से Internet बंद हुआ, और पिछला मैंने एक खबर भद्रवाह से ही की थी, जहाँ पर मैंने ये बताने की कोशिश भी की थी कि इस साल जो है लगातार तीन साल के बाद जो है भद्रवाह जो है टूरिस्ट का जो है रिकॉर्ड तोड़ने की कोशिश कर रहा है। यानी टूरिस्ट इतने घूमने फिरने आ रहे थे कि सोचिए, बांग्लादेश के लोग वहां पर आ रहे थे, यानी इंडिया के तो आ ही रहे थे, लेकिन वहां से दूसरी कंट्रियों के लोग भी जो है घूमने भद्रवाह में आ रहे हैं। और जहां पर भद्रवाह के मज़े, चाहे फिर वो पदरी वाला एरिया हो, फिर जाई वाला एरिया हो, फिर या गुल्ली डंडा वाला एरिया हो, यानी सरतल भद्रवाह वाला, और उसी वहीं के लोकल आ, कोई लोग थे जिन्होंने अपनी दुकान वगैरह खोली थी, उन्होंने बताया कि हम संडे वाला दिन जो है हमारे लिए ईद वाला दिन होता है, यानी हज़ार से दस हज़ार से पंद्रह हज़ार जो हमारी सेल दिन की हो जाती है और नॉर्मली हमारी इनकम जो है अच्छे से हम कमा भी सकते हैं। यानी सोचिए, उन्होंने उस टाइम पे बताया था, मई का महीना था, अब तो जून और जुलाई में और ज़्यादा टूरिस्ट घूमने आते हैं, और अगर इन दो हफ्तों में बंद नहीं हुआ होता तो सोचिए कितना बिजनेस जो है वहाँ के लोग जो है अपना खड़ा कर सकते हैं, यानी कितने लोग वहाँ पे घूमने फिरने आएंगे। और बहुत सारे लोग फिर डिमांड करते हैं कि भाई हमें यहाँ पर बहुत सारे फेस्टिवल करवाने हैं, बहुत सारी चीज़ें करवानी है, लेकिन ये तभी होगा जब आप लोग जो है शांत रहेंगे और आपसी भाईचारे को बनाए रखेंगे और इस तरह की कोई भी वीडियो या इस तरह का कोई भी प्रोटेस्ट करने से पहले जो है सोचेंगे कि हमने जो है अगर प्रोटेस्ट करना है, शांतिपूर्ण करना है, ना ही किसी के रिलीजियस के बारे में बोलना है और ना ही किसी के सेंटिमेंट के साथ इसी तरह का खिलवाड़ करना है। एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि General Advisory जो है वहाँ के डिप्टी कमिश्नर जो है, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जो भद्रवाह के हैं, उन्होंने जारी की थी और आज का ही ये ऑर्डर भी है। और जैसे हमारे पास ये ऑर्डर पहुंचा तो हमने जो है आपके सामने रखने की कोशिश भी की। और ये जो है डिस्ट्रिक्ट और इनको फॉरवर्ड लेटर जो है इन्होंने किया है कि इंफॉर्मेशन ऑफिसर और एसपी डोडा के लिए भी किया है और जो भी additional superintendent of police Bhaderwah है उनके लिए भी किया है कि अगर इस तरह का कोई भी आपको Social मीडिया पे पाया जाता है, अगर आपके आसपास भी कोई इस तरह कोई कोई आपकी Facebook पे है या फिर किसी जगह पे भी है, अगर कोई इस तरह की वीडियो जो है अपलोड कर रहा है, आप स्क्रीनशॉट जो है पुलिस तक पहुंचा सकते हैं ताकि पुलिस जो है जल्दी इन लोगों के ऊपर कार्रवाई करे और जो शांति अब बनी है, जो दोबारा से एक माहौल जो है दोबारा पटरी पे आ पहुंचा है, दोबारा से वैसा रहे। क्योंकि लोगों ने यहाँ डोडा से अपील भी की थी कि इस तरह Internet बंद नहीं होना चाहिए, क्योंकि Internet पे ही सब लोग जो है टिके हुए हैं। चाहे आपने छोटा सा कोई भी काम करना है अपने मोबाइलों के थ्रू करना है या फिर कोई भी अपने डॉक्यूमेंट या कोई भी चीज़ करनी है, आज जो भी आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करेंगे या बहुत सारी चीज़ें करेंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं कि पिछले एक हफ्ते से जो है एटीएम में आपका सही तरीके से पैसा नहीं निकल पा रहा था, फिर किसी को ट्रांजैक्शन करनी हो वो भी सही तरीके से नहीं हो पा रही थी। और यहाँ के लोग इस तरह का माहौल ख़राब करना नहीं चाहते, लेकिन मैंने फिर से आपको बताया कि हमारे बीच में कुछ ऐसे लोग जो हैं जो आग के ऊपर जो है दोबारा से पेट्रोल छिड़कने की कोशिश करते हैं और पुलिस जो है उनके ऊपर कार्रवाई भी कर रही है कि ऐसी बात नहीं है कि पुलिस खामोश बैठी है, जहां पे जो मिल रहा है उनको चुन चुन के जो है अपने हिरासत में ले रही है और उनके ऊपर जो भी जिस तरह की भी धारा लगाने की कोशिश की जा रही है, एफआईआर तक भी लग रही है, क्योंकि आपने पहले ही देखा था कि बहुत सारे लोगों के ऊपर जो है गिरफ्तारी भी हुई थी। उम्मीद करेंगे आप अपना सही तरीके से बनाए रखें और इस तरह का माहौल क्रिएट करने की कोशिश न करें और इस तरह की जो भी एडवाइजरी जारी की है उस पर ध्यान रखें और जिन लोगों ने भी अगर अभी तक अपलोड किया है डिलीट कर दीजिए और इस तरह का माहौल क्रिएट करने की कोशिश न करें। फिलहाल देखते रहिए Jammu Parivartan. मैं विकास मन्हास, डोडा।